जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। एग्जामिनर ने कहा if the number of fraction is increase by twenty percent and the denominator is decrease by five percent, the value of new fraction is become five by में टू। यानी एग्जामिनर ने कहा कि भी कोई नंबर है मेरे पास में, जैसे कि मैंने एक नंबर मान लिया कि मेरे पास में, मैंने एक नंबर माना कि भाई ए और बाय बी में मेरे कोई नंबर है, तो जो ए बाय बी में नंबर है, ये जो ऊपर वाला नंबर है ए, इसको हम लोग क्या बोलते हैं इस फ्रैक्शन में, न्यूमिनेटर यानी अंश बोलते हैं, नीचे वाले नंबर को डिनोमिनेटर यानी हर बोलते हैं। अब एग्जामिनर ने क्या कहा कि भाई जो न्यूमिनेटर है उसमें वो ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज कर रहा है और डिनोमिनेटर में वो फाइव परसेंट इंक्रीज कर रहा है। अगर मैं इस वैल्यू को हंड्रेड परसेंट मानूँ या फिर ऐसे देखूँ कि ये मेरे पास ए है और मैं ए का ट्वेंटी परसेंट निकालूंगा तो ये मेरे पास में क्या आएगा, ए इंटू में ट्वेंटी बाई में हंड्रेड, और फिर मैं इसे ए में प्लस करूँगा तो ये ए इंटू में ट्वेंटी बाई में हंड्रेड अपॉन में हंड्रेड हो जाएगा। यहाँ से ए मैंने कॉमन निकाला तो ये हंड्रेड प्लस का ट्वेंटी अपॉन में हंड्रेड, यानी कि ये ए इंटू में कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी परसेंट आ जाएगा। यानी कि मैं डायरेक्टली क्या कर सकता हूँ, ये जो नंबर है ए, इसका मैं डायरेक्टली वन ट्वेंटी परसेंट निकलूँगा तो वो मेरा क्या होगा, इंक्रीज ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा, क्योंकि कोई भी वैल्यू अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है। मैंने बी को देखा, ऐसे बी में कितना परसेंट कम है, पाँच परसेंट, तो ये कितना परसेंट रह गया होगा अपने का, बी नाइन्टी फाइव परसेंट रह गया होगा। अभी जो बराबर है किसके बराबर है आपका, ये फाइव बाई टू के बराबर है। यानी कि अब ए बाय में बी को मैं यहाँ एज इट इज़ रखता हूँ और ये फाइव बाय में टू है तो ये जाकर उधर उल्टा हो जाएगा, ये नाइन्टी फाइव परसेंट और बाय में वन ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा। इस परसेंट से ये परसेंट गया तो ये फाइव पाँच दूनी दस पाँच चौक बीस, यानी ए बाय में बी क्या हो जाएगा मेरे पास में नाइन्टी फाइव बाय में फोर्टी एट ये मेरे पास हो जाएगा। यानी कि ऑप्शन जो सी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। करने को तो हम इसे डायरेक्ट भी कर सकते हैं, जैसे कि देखिए सिंपल सी बात है, कोई भी नंबर जो होता है वो अपने आप में कितना होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। इस हंड्रेड परसेंट को खोलेंगे तो ये हंड्रेड बाय में ये वन हंड्रेड हो जाएगा, यानी ये न्यूमिनेटर हो जाएगा आपका और ये डिनोमिनेटर हो जाएगा। इसका ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज होगा तो ये कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी परसेंट। इसको सोल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, नाइन्टी फाइव परसेंट, और ये बराबर किसके होगा आपका, फाइव बाई टू के बराबर में। तो ये तो मेरे पास में कट जाएगा, इसको मैं उधर भेजूंगा तो ये नंबर क्या हो जाएगा मेरे पास में, फाइव बाय में टू इंटू में नाइन्टी फाइव परसेंट और बाय में वन ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट, तो ये किससे कट जाएगा, ये पाँच और ये नाइन्टी फाइव बाय में कितना हो जाएगा, फोर्टी एट। यानी कि ऑप्शन जो ए सी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।